Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna. तो हम लोग श्रीचैतन्य महाप्रभु की शिक्षामृत पढ़ रहे हैं, जिसमें अध्याय 4 बुद्धिमान मनुष्य। तो इसके पहले हम लोग पढ़े हुए थे श्री सनातन को शिक्षा जो चैतन्य महाप्रभु ने दिया था उस बारे में। अब हम नेक्स्ट जो अध्याय है वो है बुद्धिमान मनुष्य। श्री गौर सुंदर महाप्रभु ने जीव के माया बंधन को अनादि कहा है। अर्थात जो जीव जो है माया में पड़ा रहता है वह जो है अनादि, उसका कोई आदि और अंत नहीं है, क्योंकि किसी को भी नहीं पता कि उसका प्रारंभ कब हुआ है। अनादि का अर्थ है कि बद्धावस्था सृष्टि के पूर्व भी थी, सृष्टि होते समय तथा सृष्टि के उपरांत उसकी अभिव्यक्ति मात्र होती है। अभिव्यक्ति का मतलब कि प्रकट होना जो है, और सृष्टि के पहले भी थी, सृष्टि के बाद भी, और उसके बाद और उसके पहले बीच में कहा गया। तो ये थोड़ा सा जानना पड़ेगा कि जब इस भौतिक जगत में जीव आता है तो ये प्रकृति जो है प्रकट होती है और अप्रकट होती है। कहाँ से प्रकट होती है? महाविष्णु के शरीर से। तो जब आ, पूरी तरह से सृष्टि खत्म हो जाती है, इसका मतलब कि ब्रह्मांड जब खत्म हो जाता है तो वो महाविष्णु के शरीर में ही चला जाता है। तो उस समय जीव सुसुप्तावस्था में रहता है। इसका मतलब वो खत्म नहीं होता, उसका अस्तित्व नहीं बना रहता है, बट वो सुसुप्तावस्था में रहता है। सुसुप्तावस्था का मतलब कि जिसमें कोई चेतना न हो टाइम बीइंग के लिए, जैसे कोई बेहोशी बेसुध हो, उस तरह से जो है। स्व स्वरूप को भूल जाने के कारण आत्मा खोने पर भी जीव संसार में विभिन्न दुख भोगता है। अगर हम अपने स्वरूप को भूल जाएं, बच्चा अगर माता पिता को छोड़ करके जाए और दूर भागे तो क्या वो भटकेगा ही ना, क्योंकि वो किसके अधीन है? माता पिता के अधीन है। लेकिन अगर वो बोले कि नहीं मुझे माँ बाप के साथ नहीं रहना है, तो कहाँ उसको तो दुखी भोगना पड़ेगा ना। तो वही बात है कि जब हम अपने स्वरूप, अर्थात हमारा जो स्वरूप है, जीवेर स्वरूप होय कृष्ण नित्य दास, हम शाश्वत रूप से भगवान के दास हैं और भगवान हमारे स्वामी हैं, और दास का कर्तव्य क्या है? स्वामी की सेवा करना। वो हम भूल गए हुए हैं, इसलिए हम भटक रहे हैं एक शरीर से दूसरे शरीर। क्यों? क्योंकि हम स्वामी बनना चाहते हैं। तो जब हम अपने स्वामी बनने की चाहत में रहते हैं तब ऐसी स्थिति आती है।
यह स्मरणीय है कि ऐसे भी नित्य मुक्त जीव हैं जो वैकुंठ जगत में स्थित हैं। अर्थात कुछ मुक्त जीव हैं, बद्ध आत्मा और मुक्त आत्मा। तो जो बद्ध आत्मा इस भौतिक जगत में है, जीवन मृत्यु के चक्कर में भटकती हुई जा रही है, और मुक्त आत्मा भगवत धाम को है, अर्थात भगवान के पास है, वैकुंठ धाम में। भगवान बताते हैं भगवत गीता में कि आम, तुम डरो मत, मेरे पास आओ और मैं तुम्हारी रक्षा करूंगा। और उसके साथ साथ वो बोले कि मेरे पास आओगे तो मेरे धाम को प्राप्त होगे, और उनका धाम शाश्वत है, भगवान शाश्वत हैं और उनका धाम भी शाश्वत है। ये मुक्त जीव सर्वदा श्री कृष्ण भावनामृत अर्थात भगवत भक्ति में तत्पर रहते हैं। भगवत भक्ति क्या है? प्रीति पूर्वक भगवान की सेवा करना। जीवेर स्वरूप होए कृष्ण ने नित्य दास। दास का काम क्या है? प्रीति पूर्वक सेवा करना। तो आगे बता रहे हैं Prabhupada जी, मायाबद्ध जीवों को पुनर्जन्म में कर्मानुसार विभिन्न प्राकृतिक शरीर मिलते हैं। बद्ध जीव को संसार में अनेक सुख दुख बलात् प्राप्त होते हैं। तो हम सब बद्ध जीव हैं, मतलब कि कंडीशन्ड हैं। अनंत जन्मों से हम यहाँ भगवान बनने के लिए आए हुए हैं, भगवान नहीं बन पा रहे हैं। एक दूसरे के ऊपर हम कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, पिता पुत्र के रूप में या पति पत्नी के ऊपर, एम्प्लाई एम्प्लॉयर के ऊपर या एम्प्लॉयर एम्प्लाई के ऊपर, कहीं न कहीं कोई जो है प्रेसिडेंट बन करके किसी न किसी रूप में वह जो है कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन उसके हाथ में क्या आता है? कुछ भी नहीं आता है। और फिर जो जैसा कर्म किए रहते हैं उसी के अनुसार उसको नेक्स्ट शरीर मिल रहा है। इस तरह से हम इसके इस पचड़े में फंस गए हुए हैं और हमें अनादिकाल से फंसे हुए हैं। तो बद्ध जीव को संसार में अनेक सुख दुख बलात् प्राप्त होते हैं, जैसा किए रहते हैं वैसा सुख दुख भोगना पड़ता है। कभी उच्च लोक को तो कभी निम्न लोक को जो है, कभी अच्छा शरीर मिलेगा देवताओं जैसा शरीर, तो कभी कीड़े मकोड़े जैसा और उससे भी नीचे, और कभी तो भूत प्रेत के जैसा, जहाँ पे कि हमें सूक्ष्म शरीर में रहना पड़े, स्थूल शरीर ही ना मिले जो है। तो पुण्य कर्म के फल स्वरूप उसे उच्च लोकों में देव शरीर प्राप्त होता है, जो भोगों पापों को भोगने के समय भयंकर नरकों में गिराया जाता है। जय तो यहाँ पे बताया जाए कि पापों को भोगने के समय भयंकर नरकों में गिराया जाता है। जब कोई पुण्य कर्म किया रहता है तो पुण्य कर्म प्राप्त करने के लिए वह कहाँ देवलोक में जाता है, वहां पे एंजॉय करता है, और एंजॉय करने के बाद उसको फेंक दिया जाता है, क्योंकि अब उसको नरक का में जो उसके पाप कर्म है उसको भोगना पड़ता है। तो ये भी बात जानना जरूरी है।
तो वो दोनों ही भोगना पड़ता है। और नरक में जहाँ सांसारिक दुखों से कहीं अधिक यातनाएं दी जाती हैं, हम लोग अभी भी पढ़ ही रहे हैं गरुड़ पुराण प्रेतखंड, उसमें बहुत ही डिटेल में दिया गया हुआ है। तो जब देखेंगे वहां पे तो बहुत ही अलग अलग तरह से यातनाएं दी जाती हैं जीव को मृत्यु के बाद। श्री महाप्रभु ने ऐसे दंड को बड़ा उत्तम उदाहरण दिया है। पूर्व काल में अपराधी को दंड देने के लिए राजा पहले उसे नदी में डुबोते, श्वास के लिए फिर ऊपर निकालते और फिर डुबोते। माया भी जीवात्मा को इसी प्रकार दंडित और पुरस्कृत कर रही है। जैसे राजा किसी को दंड दे रहा है तो उसको जो है नदी के पानी में डुबो रहा है, फिर उठा रहा है, फिर डुबो रहा है, फिर जब उठाया हाँ बहुत ही अच्छा, फिर डुबो दिया गया, फिर दुख है। तो वैसे ही हम सुख और दुख यहाँ भुगत रहे हैं। माया भी जीवात्मा को इसी प्रकार दंडित और पुरस्कृत करती है। तो सेम उसी तरह से माया का काम क्या है? माया मतलब दुर्गा जी। ये जो भौतिक जगत है इसकी स्वामिनी दुर्गा जी हैं, उसकी अध्यक्ष जेलर जैसे होता है, जेल में कैदी को रखता है, वैसे ही दुर्गा जी हम सबको इस जगत में जो है भगवान से भटका करके रखती हैं। जो वो देखती हैं और तीन ताप, उनके हाथ में त्रिशूल है, त्रिशूल से तीन ताप देती हैं और उन तापों के द्वारा हमको जो है मार रही हूँ त्रिशूलों से। और फिर भी हम उनसे क्या करते हैं, हमको सुख संपत्ति दीजिए, उनसे उनकी वास्तविक कृपा नहीं मांगते हैं। वास्तविक कृपा है उनके स्वामी की सेवा में जाना। और दुर्गा जी वो टेस्ट करती हैं कौन क्वालिफाइड है कौन नहीं क्वालिफाइड है। जो भगवान का शरण लेता है वह उसके लिए जो है रास्ता छोड़ देती हैं। जैसे जेलर से को लेटर आता है न्यायाधीश का कि इसको जो है बरी कर दिया जाए, तभी वो छोड़ती हैं और वो हेल्प भी करती हैं। उच्च लोक अथवा जीवन में उच्च स्तर की प्राप्ति स्थायी कदापि नहीं है। चाहे हम ऊपर जाएं चाहे नीचे जाएं, हर सब जगह जन्म मृत्यु है। भगवद गीता में भगवान बताते हैं कि ब्रह्म लोक से लेकर के नीचे तक सारी जगह पे जो है जन्म मृत्यु है। फिर आगे बता रहे हैं कि जल में डूबने के लिए फिर नीचे आना ही होगा। संसार में यह क्रम निरंतर चल रहा है। कभी जीव उच्च लोक में पहुंच रहा है तो कभी संसार की नारकी स्थिति में फेंक दिया जाता है, तो कभी इस डाली का फ्रूट तो कभी उस डाली का फ्रूट, और ऐसे ही इस ग्रह में उस ग्रह में गए और फिर यहाँ वहां से भटक करके हमें फिर वापस ही आना पड़ेगा। इस संदर्भ में भगवान चैतन्य महाप्रभु गौर सुंदर ने भगवत गीता भगवान श्री कृष्ण के पिता वसुदेव एवं नारद जी के संवाद Srimad Bhagavatam में 11.2.37 के निम्नलिखित श्लोकों में बताया गया है। ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। भयम द्वितीयाभिनिवेशतः स्यादिसादपेतस्य विषयर्यो अस्मृति तस्मादययातो बुध आजभेतम भक्त्यैर्क एषं गुरुदेवतात्मा। महाराज निमि को नव योगेंद्र के उपदेश के इस श्लोक में माया को जीव द्वारा भगवान से अनेक नित्य संबंध की विस्मृति बताया गया। वह भुला करके रखती हैं, जो जीव का जो भगवान के साथ जो शाश्वत संबंध है उसको भुला करके रखती हैं। वास्तव में माया का अर्थ है जो यथार्थ में नहीं है, जो दिख रहा है वह नहीं है और जो नहीं दिख रहा है वह है, जिसका कोई अस्तित्व नहीं है। तो दूसरे शब्दों में अब ये कैसे हम लोग तो दुर्गा जी की पूजा करते हैं और दुर्गा जी के बारे में ऐसे कैसे बताया गया, क्योंकि वो भगवान के लिए कार्य कर रही हैं। भगवान दुर्गा जी हैं कौन? जब महाविष्णु उनके हृदय में ही रमा देवी का निवास रहता है, जब उनकी नजर रमा देवी पे जाती है, उनकी परछाई के ऊपर, रमा देवी की छाया के ऊपर, दुर्गा जी का नाम छाया है, और वही छाया जो है शंभु में, जब वो नजर जो है जैसे ही टकराती है वो शंभु में बदल जाती है और जो छाया है वो दुर्गा जी है। तो ये शंभु और दुर्गा जी दोनों ही मिल करके आ, सृष्टि के बारे में और आगे तैयारियां करते हैं। तो जो आ, दुर्गा जी हैं वो क्या काम करती हैं, जैसे आया स्कूल में अगर आया के पास बच्चों को भेज दिया जाता है तो क्या काम करती है, दिन भर बच्चे को माँ बाप से भुलवा करके रखती है ताकि बच्चा जो है भूला रहे, जो चाहिए वो लेके जाओ, लेकिन उस समय तक के लिए माँ बाप को भूले रहे। तो वही से ही दुर्गा जी भगवान के लिए कार्य करती हैं, जो क्वालिफाइड है उसको जाने देती हैं भगवत धाम को, जो नहीं है उसको यहीं पे ही भटका के रखती हैं। उनका ये पोजीशन जानना चाहिए, इंपॉर्टेंट है। अतः यह मानना गलत होगा कि जीव का परम ईश्वर भगवान श्री कृष्ण से कोई संबंध नहीं है। भगवान के अस्तित्व में विश्वास न रखना अथवा उनसे अपना कोई संबंध न मानना माया है। कुछ लोग बोलते हैं क्या भगवान का अस्तित्व क्या है, वो माया के प्रभाव के कारण ही है, माया देवी के कारण है।
जीवन की इस असत्य मान्यता में तन्मय होने के कारण ही मनुष्य सदा भयभीत एवं उद्विग्न रहता है। मतलब इसी के कारण वह जो है भटका हुआ रहता है, भयभीत रहता है। भय क्यों उत्पन्न होता है? जब हम माया में रहते हैं, हमारा ध्यान जो है सत्य में न होकर के असत पे रहता है। सद क्या है? भगवान। भगवान ही हमारी रक्षा करने वाले, वही प्रोटेक्टर हैं और वही हमको बचा सकते हैं। लेकिन अगर ऐसा कोई सोच नहीं रखता है, खुद के ही ऊपर विश्वास करता है, तो फिर मुश्किल हो जाती है। तब उसके अंदर भय उत्पन्न होता है, मेरी ये प्रॉपर्टी चली जाएगी, वो चली जाएगी, ये होगा वो होगा, क्या होगा कल के बारे में, वो सोच सोच के परेशान रहता है। वो भी एक पागलपंती ही है। तो भाव यह है कि भगवान से बहिर्मुखा ही माया है, भगवान से दूसरी तरफ मुंह मोड़ना ही माया है। वैदिक शास्त्रों का वास्तविक ज्ञाता भगवान श्री कृष्ण की शरण अवश्य ग्रहण करता है और उन्हीं को जीवन का परम लक्ष्य बना लेता है। भगवान श्री कृष्ण भगवत गीता में बोलते हैं कि मैं ही सभी का स्रोत हूँ, जो बुद्धिमान मनुष्य इस बात को जानता है वह मेरी शरण लेता है और फिर उनकी ही पूजा में वह लगा रहता है और एक दूसरे को साथ मिल करके आनंद लेता है और फिर भगवान उसको बुद्धि देते हैं जिससे कि वह उनके पास आ सके। तो भगवान से अपने संबंध की स्वरूप स्थिति को भूल बैठते ही माया के बंधन में पड़ जाए। हम सब भूल चुके हुए हैं अपना शाश्वत संबंध, इसलिए हम सभी माया के प्रभाव में हैं। यह उसके अहंकार और देहात्म बुद्धि का कारण सिद्ध होता है, जिसके कारण वह भूल करके अपने को शरीर मान बैठता है, आत्मा नहीं मानता है। आत्मा मान ले कि हम शरीर नहीं आत्मा है, तो आत्मा का जो स्वभाव है वो परमात्मा की सेवा करना है। वस्तुतः संसार विषयक उसकी सारी मान्यता शरीर को अपना रूप समझने से होती है, क्योंकि इसी भ्रम से उसका शरीर और उसके पदार्थों में आसक्ति हुआ करती है। इसी भ्रम के कारण असत पदार्थ मतलब असत, जिसमें कि कोई चेतना नहीं है, उसको ही सब कुछ हम अपना मान बैठ रहे हैं, तो इसी कारण वह आसक्ति रखता है। जबकि आसक्ति कहाँ होनी चाहिए? भगवान के प्रति आसक्ति होनी चाहिए। इस संबंध से मुक्ति के लिए उसे स्वधर्म करते हुए श्रद्धा, विश्वास एवं भक्ति भाव सहित परम ईश्वर भगवान श्री कृष्ण की शरण लेनी चाहिए। तो इससे, जिस माया से दूर आना है तो हमें जो है भगवान की शरण ग्रहण करनी है। बद्ध जीव प्राकृतिक जगत में मिथ्या सुखानुभव करता है, मतलब इस जो जगत में, भौतिक जगत में, परंतु शुद्ध भक्त की शिक्षा रूपी कृपा की प्राप्ति होने पर प्राकृतिक सुखेच्छा को त्याग कर श्री कृष्ण भावनामृत में प्रबुद्ध हो जाता है। लेकिन जब वह भगवान के भक्तों के कांटेक्ट में आता है तो यही सब त्याग करके वह भगवान की सेवा में लगता है। त्याग का मतलब क्या है? इंद्रिय तृप्ति, अपने लिए, अपने सुख के लिए नहीं जीना है, बल्कि वही वो भगवान का भक्त भी खाता है, सोता है, सब कुछ करता है, लेकिन वह यह मान के चलता है कि यह भगवान का है, भगवान को अर्पित करते हुए ही वह अपने अन्य कार्यों को करता है, अपने को अधिकारी नहीं मानता है कि मैं इसका स्वामी अधिकारी हूँ। मतलब यहाँ पे तात्पर्य मेरा ये है कि वह उसका स्वामी नहीं समझता है, उसके लिए जो निर्धारित कोटा है उसके अनुसार वह कार्य करता है। श्री कृष्ण भक्ति में संलग्न होने से सारी भोग इच्छा, जो भोग करने की इच्छा है, वह खत्म हो जाती है, जिससे वह शीघ्र संसार बंधन से मुक्त हो जाता है। अर्थात वह जो है कर्म का जो बंधन, अच्छा करेंगे तो अच्छा मिलेगा, उसका फल भोगना होगा, बुरा करेंगे तो बुरा फल भुगतना होगा। ये दोनों से मुक्त होकर के वह अकर्म करता है। अकर्म का, का मतलब कि वह कर्म जिसके बंधन प्रभाव में नहीं पड़ता है। यह गुरु साधु, प्रमाणिक गुरु साधु और शास्त्र के निर्देशन में किया जाना चाहिए, तभी यह संभव हो सकता है। जहां प्रकाश है वहां अंधकार की स्थिति हो, नहीं हो सकती। श्री कृष्ण भावनामृत प्राकृतिक सुख की इच्छा रूपी अंधकार को नष्ट करने वाला दिव्य प्रकाश है, जैसा हमने शिक्षाष्टकम पढ़ा हुआ था। परम विजयते श्री कृष्ण संकीर्तनम। तो यह श्री कृष्ण संकीर्तन आंदोलन जो है, जिसकी परम विजय जय जयकार हो, क्योंकि यह जो है मानवता के लिए परम वरदान है। तो वही बात यहाँ पे हो रहा है कि भगवत भक्ति जो हम इस भौतिक सुख में लगे हैं, उसकी अंधकारता को खत्म करके हमें दिव्य प्रकाश के द्वारा जो है शाश्वतता की तरफ लेके जाता है। श्री कृष्ण भावना भावित व्यक्ति अपने को ईश्वर मानने को भूल, ईश्वर मानने की भूल नहीं करता, यह जानते हुए कि अपने स्वार्थ में लगे रहने से वह कभी सुखी नहीं हो सकता।
अतः अपनी संपूर्ण शक्ति को श्री कृष्ण की सेवा में अर्पित करके वह माया बंधन मुक्त हो जाता है। इस संबंध में भगवान श्री कृष्ण मतलब गौर सुंदर चैतन्य महाप्रभु भगवत गीता से उदाहरण दे रहे हैं 7.14, जिसमें देवी ह्येष गुणमयी मम माया दुरत्यया मामेव ये प्रपद्यन्ते मायां में तरन्ति ते। अर्थात भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि मेरी यह दैवी शक्ति त्रिगुणमयी माया पार पाने में अत्यंत कठिन है, परंतु जो मेरे शरणागत हो जाते हैं वे सुगमता पूर्वक इससे तर जाते हैं। तो यहाँ पे भगवान की माया शक्ति के बारे में भी बताया गया कि इसको पार कर पाना अत्यंत कठिन है, किंतु जो भगवान श्री कृष्ण के शरण ग्रहण करता है उसके लिए यह जो है अत्यंत सुगम हो जाता है। कोई प्रश्न या कमेंट? Hare Krishna, हरि बोल। नहीं तो हम आगे बढ़े। ओके, तो फिर आगे बढ़ते हैं। श्री महाप्रभु ने आगे कहा है कि सकाम कर्म करते समय बद्ध जीव को अपने यथार्थ स्वरूप का विस्मरण रहता है। जब कोई ये करेंगे तो ये इसका फल मिलेगा, ये करेंगे तो ये मिलेगा, ये करो अच्छा करो, तो उस समय वह अपने यथार्थ स्थिति जो उसका शाश्वत संबंध है भगवान के साथ, वह भूला हुआ रहता है, विस्मृत रहता है। कभी-कभी सांसारिक कर्मों से थक जाने के कारण वह मुक्ति के लिए परब्रह्म भगवान श्री कृष्ण से एक होने की इच्छा करता है। कभी-कभी भोग और त्याग, तो उस समय वो त्याग चाहता है, भोग त्याग, भोग विलास ये सब लगा ही रहता है। उसके साथ साथ त्याग भी, जैसे कि 5 दिन जाप करो और फिर छठे दिन निकल जाओ कि हमें क्या मतलब है एंजॉय करने के लिए वीकेंड में, तो वो व्यक्ति जो है एंजॉय करने के लिए वीकेंड में निकल जाता है, फिर वीकेंड में एंजॉय करके फिर वापस आता है, फिर उसी तरह से लगा रहता है, तो वो चलता रहता है ये। पर अन्य समय नहीं मानता कि निज इंद्रिय तृप्ति के लिए अथक परिश्रम करने से वह सुखी हो सकेगा। दोनों ही दशाओं में वह मायावृत है, दोनों तरह से वह माया में पड़ा हुआ है।
ऐसे मोहित बद्ध जीवों के ज्ञान के लिए परम ईश्वर भगवान श्री कृष्ण ने वेद, पुराण, वेदांत, सूत्र आदि अनंत साहित्य, वैदिक साहित्य प्रदान किए हुए हैं। इन सब का एकमात्र उद्देश्य वैकुंठ जगत की ओर जीव का मार्गदर्शन है। भगवत गीता में भी भगवान जो है वैकुंठ का ग्लिम्स दे रहे हैं कि वो मेरा धाम ऐसा है जो कि चंद्रमा के प्रकाश से नहीं प्रकाशित है, फिर वह स्वतः ही, इसके अलावा वहां पे न तो बिजली है, ऐसा कुछ भी नहीं है जो कि हो, सब कुछ वहां पे वह जगत शाश्वत जगत है। श्री गौर सुंदर महाप्रभु ने सदगुरु भगवान श्री कृष्ण तथा वैदिक शास्त्रों की कृपा होने पर जीव प्रबुद्ध होकर श्री कृष्ण भावनामृत में आत्मोन्नति करता है, अर्थात वह आत्मा के लिए उन्नति करता है, वह स्वयं के लिए, स्वयं के स्वरूप में व्यवस्थित होने के लिए कार्य करता है। दूसरे शब्दों में ये बोल सकते हैं, अपने भक्तों पर सदा सहाय कृपा में होने के कारण ही श्री कृष्ण ने ये वैदिक ग्रंथ प्रदान किए हैं, जिससे भगवान से अपना संबंध जानकर जीव उस संबंध के अनुसार क्रिया कर सके। मतलब जो
क्लास हो गया?
नहीं चल रहा है, क्यों? इस विधि से जीव को जीवन का चरम फल प्राप्त हो जाता है। जब कोई उस तरह से एक्ट करता है अपने संबंध में, जैसे पिता पुत्र का संबंध क्या है, उस संबंध में एक्ट करने से क्या होता है, पिता भी खुश रहता है और पुत्र भी खुश रहता है। तो वैसे ही भगवान भी खुश रहते हैं और फिर हमें आशीर्वाद देते हैं ताकि हम उनके पास चल करके आए। दूसरे शब्दों में ये भी बोले, इस विधि से जीव को जीवन का चरम फल प्राप्त होता है। भगवान बताते हैं कि मैं उसको अपने धाम बुलाता हूँ। वस्तुतः जीव मात्र का लक्ष्य भगवान श्री कृष्ण की प्राप्ति ही है। वह भगवान से अपना संबंध जान सकता है। संसिद्धि प्राप्ति के लिए कर्तव्य कर्म करने का नाम भक्ति पथ है, अर्थात अपने स्वरूप में स्थित होना वो जो है संसिद्धि कहलाता है। कि जो अपने स्वरूप में सिद्ध है वह, वह क्या करेगा, भगवान की सेवा करेगा। हरि बोल, Hare Krishna. ओके, बार बार फोन आ रहा है।
परिपक्व अवस्था में यही भक्ति जीव के जीवन के परम फल भगवत प्रेम में परिणित हो जाती है। जब ये धीरे धीरे एक्ट करेंगे, शुरुआत में कैसे ये होता है, हमारे अंदर थोड़ी सी फेथ रहती, कोमल फेथ, आधो श्रद्धा। फिर जब हम साधु के संग में आते हैं, भजन क्रिया स्टार्ट करते हैं, अनर्थ निवृत्ति, जो अनवांटेड डिजायर्स हैं, जो अवांछनीय कामनाएं हैं, वो निकलने लगती हैं। फिर हम निष्ठा के स्टेज पे आते हैं, रुचि, आसक्ति, भाव, फिर प्रेम के स्टेज पे आते हैं। तो वही जो है भगवत प्रेम में बदल जाता है। अर्थार्थतः धर्म अर्थ काम की सिद्धि जीव का उद्देश्य नहीं है। जीव को मोक्ष तक की कामना नहीं करनी चाहिए, फिर धर्म अर्थ काम में सिद्धि प्राप्त करने की तो बात ही क्या है। भक्ति जो है उसका एक लक्षण है, छह लक्षणों में से एक है मोक्ष लघुता कृत। तो वो मोक्ष की महिमा को भी छोटी कर देती। तो भगवान के भक्त तो मोक्ष की भी कामना ही कर, नहीं करते हैं। तो जो ये तीन और पदार्थ, धर्म, अर्थ, काम, इसके बारे में सोचना क्या अलग बात है। जीव की एकमात्र अभिलाषा भगवान श्री कृष्ण की प्रेममयी दिव्य सेवा की प्राप्ति होनी चाहिए, एक ही अभिलाषा होनी चाहिए। कल हमारी सुंदर रूपा प्रभु के साथ बात हो रही थी, तो हमें अभिलाषा रहित होने की बात हो रही थी, तो हम बोले हाँ, लेकिन एक ही अभिलाषा होनी चाहिए, वो है भगवान की सेवा, कि हम कैसे भगवान की सेवा कर सकें। जो है भगवान श्री कृष्ण के सर्वाकर्षक गुण इन दिव्य सेवा की प्राप्ति में सहायक हैं और कृष्ण भावना भावित सेवा से ही जीव श्री कृष्ण से अपने संबंध रस का प्रत्यक्ष अनुभव कर सकता है। मतलब इस सेवा के द्वारा ही कोई अपने उस जो संबंध रस का जो है प्रत्यक्ष अनुभव कर सकता है। भगवद गीता के नाइन्थ चैप्टर के दूसरे श्लोक में भगवान बताते हैं कि आ, ये राजविद्या राजगुह्यम परम पवित्रम इदम मम, और उसी में बता रहे हैं प्रत्यक्षावगम्यम, जो प्रत्यक्ष उसको जो है जो कर रहा है वो फील कर सकता है, अनुभव कर सकता है, और उसको सुसुखम कर्तुम अर्हसि, वो कभी खत्म नहीं होने वाला है, और जो करता है इसको जॉयफुली परफॉर्म करता है, अर्थात आनंद के साथ करता है इस भगवान की सेवा जो है। आई होप, uh, ज्यादा टू मच तो नहीं हो रहा है, एक पेज और है।
मनुष्य द्वारा जीवन के परम लक्ष्य की जिज्ञासा करने के संबंध में भगवान श्री गौर सुंदर महाप्रभु ने Srimad Bhagavatam के पांचवें स्कंद के मध्य भाष्य से एक कथा सुनाई। 5.5.10 टू 13, मतलब Srimad Bhagavatam के पांचवें स्कंद के पांचवा अध्याय और उसका 10 से 13, ये हमें लगता है कि कपिल मुनि देवाहुति माता को उपदेश दे रहे हैं। वही इस कथा में सर्वज्ञ ज्योतिषी द्वारा एक दरिद्र को ने ये मध्य भाष्य दिया गया जो अपना भविष्य जानने के लिए आया था। उस व्यक्ति की जन्म पत्री को देखकर उसकी दरिद्रता पर विस्मय करते हुए ज्योतिषी बोला, तुम इतने दुखी क्यों हो? मैं देख रहा हूँ तुम्हारे घर में तुम्हारे पिता का धन गड़ा है। तुम्हारी जन्म पत्री बता रही है कि देश में मरने के कारण पिता तुम्हें उसका संकेत न दे सके, किंतु अब इसे ढूंढकर तुम सुखी हो जाओ। इस कथा का उद्धरण यह उद्देश्य स्पष्ट करता है कि जीव सुख दुख भोग रहा है क्योंकि अपने परम पिता भगवान श्री कृष्ण की गुप्त निधि का उसे ज्ञान नहीं है। वह गुप्त निधि कृष्ण प्रेम है। प्रत्येक वैदिक ग्रंथ में बद्ध जीव को उसे खोजने का आदेश है। गीतानुसार यद्यपि जीव बद्ध जीव सर्वाधिक धनवान पुरुष भगवान का पुत्र है, पर उसे इसका ज्ञान नहीं है। उसे वैदिक शास्त्र इसलिए प्रदान किए गए हैं कि वह अपने पिता तथा पैतृक संपदा को जान पाए। तो जब हम जानेंगे कि हम भगवान के पुत्र हैं, वही बोल रहे हैं अहम आ, मैं ही जो हूँ सभी का सीड गिवर पिता हूँ, तो क्यों न हम अपने प्रपिता के उस संपत्ति को उनके पास जाने के लिए प्रयास करें, लेकिन हम यहाँ वहां भटक रहे हैं। इस कहानी से यही प्रेरणा मिल रही है। सर्वज्ञ ज्योतिषी ने उस मनुष्य को आगे परामर्श दिया, घर के दक्षिण कोने को मत खोदना, क्योंकि वहां पर खोदने से विषैले ततैया तुम्हें काट लेंगे, धन भी न मिलेगा। तुम्हें केवल पूर्व दिशा में खोज करनी चाहिए, क्योंकि वहां कृष्ण भक्ति का यथार्थ प्रकाश है। पश्चिम, दक्षिण, उत्तर के कोनों में क्रमशः वैदिक कर्मकांड, शुष्क ज्ञान और ध्यान योग है। तो हर एक कोने के बारे में बताया जा रहा है कि यहाँ पे, लेकिन पूर्व दिशा में ही तुमको जो है कृष्ण भक्ति का यथार्थ प्रकाश मिलेगा। सर्वज्ञ के परामर्श पर सभी को ध्यान देना चाहिए। सर्वज्ञ मतलब कि जो सभी को जानने योग्य है। कर्मकांड की पद्धति से परम लक्ष्य को खोजने पर जीव को निश्चित रूप से निराश होना पड़ेगा। कर्मकांड के, क्योंकि आप उसमें तो बधे रहेंगे, हम ये करेंगे तो हमको ये मिलेगा, बनियागिरी है।
और जैसा कि हमने शिक्षाष्टकम अभी पढ़ा था, उसमें ये बताया गया था कि आप हमको गले लगाइए, हमको अपने से दूर करिए, हम आपके दास हैं, आप पूर्ण रूप से स्वतंत्र हैं, जो भी इच्छा वो करो। इस पद्धति में पंडितों को आज्ञा अनुसार कर्म करना होता है और वे बदले में धन लेते हैं, मतलब बनियागिरी एक्सचेंज होता है। भगवान के साथ एक्सचेंज नहीं, एक्सचेंज लविंग एक्सचेंज होना चाहिए, प्रेम का आदान प्रदान होता है। उसके लिए जब हम प्रेम, जब कोई रियल में वास्तविक प्रेम करता है तो उसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार रहता है, बदले में उसको कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ ये कि कैसे क्या करूं कि वह खुश रहे, इस बात पे ध्यान दिया जाता है। तो वैसा ही प्रेम हमें भगवान से करना है। यही उत्तर दिशा में खोदने और योग साधना द्वारा गुप्त विधि को खोजने के विषय में सत्य है। यह पद्धति से जीव भगवान श्री कृष्ण से एक होना चाहता है, पर यह किसी अजगर द्वारा निगले जाने के समान है। यहाँ पे भी भगवान से एक होने का मतलब कि उनमें विलय होना। लोग बोलते हैं ना कि भगवान में विलय हो गए, वह खतरनाक है, क्योंकि वहां पे सेवा का कोई भाव ही नहीं है। यह एक प्रकार की मुक्ति है जिसे सायुज्य मुक्ति बोला जाता है। भगवान में विलय होना अर्थात उन ब्रह्म में विलीन होना। ब्रह्म में कितना देर तक कोई लटका रह सकता है, क्योंकि जीव का जो स्वभाव है वह क्रियाशील है, करने के लिए चाहिए, वहां कुछ करने के लिए नहीं रहेगा तो फिर उसको वापस आना ही पड़ेगा। तो इसलिए उसको अजगर के समान बताया गया हुआ है। कभी-कभी एक बड़ा सर्प अपने से छोटे सर्प को निगल जाता है। जीव का निर्विशेष ब्रह्म में लीन होना ठीक ऐसा ही है। सिद्धि की खोज में संलग्न छोटा सर्प निगला जाता है, अतः यह कोई समाधान नहीं हुआ। पश्चिम में भी धन रक्षक यक्ष रूपी विघ्न विद्यमान है। गुप्त निधि की प्राप्ति यक्ष से प्रार्थना करने पर कभी नहीं हो सकती, परिणाम में मृत्यु ही मिलेगी। कल्प ना परायण मन ही यक्ष है। अब यक्ष के बारे में बताया कि मन ही जो है, इसलिए मन के प्रति भटकाव नहीं करना है। अतः स्पष्ट है कि मनोधर्म में ज्ञान मार्ग भी आत्मविनाशी सिद्ध होता है। अर्थात जो हमें गुरु, साधु और शास्त्र के निर्देशन में रह करके भगवान की भक्ति करनी है, अपने मन से नहीं। शुद्ध भक्ति की जो परिभाषा है वो यही है।
जिसमें बताया गया हो कि हमें ज्ञान और कर्म दोनों से मुक्त होना है। ज्ञान का मतलब शुष्क चिंतन, अपने मन से जो उपजा हुआ ज्ञान है वो सबके प्रति उससे दूर होना है। हमें डायरेक्ट भगवान ही ज्ञान है, वही गोल है और वही विषय है कृष्ण की प्राप्ति, तब तो सही है। फिर वो उस गुप्त निधि को पाने का एकमात्र साधन पूर्व दिशा में पूर्ण कृष्ण भावना भावित भक्ति से निधि को खोजना, अर्थात उस खजाने को खोजना जो भगवत भक्ति है। वस्तुतः भगवत भक्ति ही अनंत गुप्त निधि है, अनंत गुप्त निधि है। तथा उसे प्राप्त करने पर जीव सदा के लिए धनाढ्य हो जाता है। कृष्ण भक्ति विहीन को ही प्राकृतिक लाभों का अभाव रहता है। अर्थात जो भगवान की भक्ति से विहीन है वही इन सब चीजों में, सांसारिक चीजों में पड़े रहते हैं। कभी उसे विषैले सर्प काटते हैं तो कभी उदग्नि हो जाती है, और कभी अद्वैतवाद का अनुकरण करने पर अपना स्वरूप खो बैठता है तो कभी अजगर उसे निगल जाता है। वस्तुतः इन सब को त्याग कर कृष्ण भावनामृत अर्थात कृष्ण भक्ति में निष्ठ होने पर ही जीवन की संसिद्धि हो जाती है, अर्थात जीवन का जो उच्च फल है वह मिल जाता है भगवान, जो कि भगवान की भक्ति है। तो यहीं पे स्टॉप करते हैं, ये चैप्टर भी पूरा हुआ। कोई प्रश्न या कमेंट? अगला जो रहेगा विषय वह भगवत प्राप्ति का एकमात्र साधन, उसको हम अगले टाइम पे पढ़ेंगे। Hare Krishna. कोई प्रश्न या कोई कमेंट? हरि बोल। आवाज आ रही है?
Hare Krishna प्रभु जी। प्रभु जी मैंने भेजा था, शायद आपने देखा नहीं।
हरि बोल। नहीं, मैंने देखा नहीं है।
आप देख लो प्लीज।
ओके, एक मिनट। आपने क्या मैसेज किया है?
जी प्रभु जी, मैसेज ही किया था।
चैट बॉक्स, ओके। नहीं, आपने शायद पर्सनल भेजा है क्या?
नहीं प्रभु जी, चैट में ही किया था।
अच्छा अच्छा, प्रभु जी हरिनाम जपते हुए भी पाप क्यों हो जाते हैं हमसे? तो जरूर होता है, क्योंकि हम जो ये शरीर जो मिला हुआ है, ये जो मनुष्य जीवन जो मिला हुआ है, वो हम अनंत जन्मों से हम स्वामी बनने के लिए आए हुए हैं। स्वामी बनने के लिए हम कुछ न कुछ तो आम, पाप करते ही रहते हैं, तो उसी कारण से हम अभ्यस्त हो चुके हुए हैं। और इसका एक ही उपाय है कि और अच्छे से जप किया जाए, और अच्छे से जप किया जाए, और अच्छे से जप किया जाए। यही एक उपाय है और कोई अन्य रास्ता नहीं है। आवाज क्लियर हो, हो पाया था या नहीं, क्योंकि बीच में फोन आ रहा था।
क्लियर है प्रभु जी।
ओके, ठीक है प्रभु, Hare Krishna. तो वही एक उपाय हमें खास करके जब हम अच्छे से जप करेंगे कि भगवान आप हमको अपनी शरण में लीजिए, उस भाव से करेंगे तो धीरे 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 आएगा। और खास करके जो हमने शिक्षाष्टकम वर्ष पढ़ा था, तृणादपि सुनीचेन तरोरपि सहिष्णुनाम अमानिना मानदेन कीर्तनिया सदा हरि। तो जब हम अपने को तिनके के समान और फिर सबको सम्मान देते हुए बिना किसी आ, मान अपमान के सोचते हुए जब हम आगे बढ़ेंगे तभी हम और अच्छे से कर सकते हैं। क्लियर हुआ प्रभु?
हाँ जी प्रभु जी, क्लियर है। और प्रभु जी एक वन मोर क्वेश्चन प्रभु जी।
ओके, हाँ हाँ श्योर।
अगर प्रभु जी हर मनुष्य के अंदर भगवान है तो भगवान हमें गलत काम करने से रोकते क्यों नहीं है? उनको तो रोकना चाहिए ना।
पता नहीं पापा को फोन दे सकती है प्लीज?
क्या हुआ?
और का एक्सीडेंट, गाड़ी का गाड़ी का एक्सीडेंट है, बात करिए उससे।
क्या? कहाँ हो अर्नव?
I'm on 84 right now, exit 44. Um,
Okay,
I've been in a car accident. Um,
okay,
uh, I don't know what I should do. Should I go in the ambulance? Uh,
are are you okay?
I I'm a little confused. Um, seatbelt didn't lock.
कौन से एग्जिट पे हो?
Exit 44.
Exit four, almost close to Hartford.
Um, so yeah, my chest hit the steering wheel. Um,
और ये
दुख रहा है, पता नहीं कुछ टूटा है कि नहीं।
ओके ठीक है, ठीक है, हम भी आने की कोशिश करें अभी।
Sh- Should I go in the ambulance?
Yes yes.
आ, यस,
Okay. All right.
Okay
Um, I'll find out the information for the tow company.
Okay ठीक है।
Okay.
तो हम क्या करें, आए अभी?
यस,
Um, once I find out what hospital we're going to, I'll, I'll, I'll let you know.
Okay
Okay.
चलते हैं ना, हम उसको क्यों वेट कर रहे हैं? चलिए।
ठीक है। प्रभु आपका क्वेश्चन क्या था? हम नेक्स्ट टाइम ले लेंगे तो चलेगा?
हाँ प्रभु जी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Hare Krishna.
ओके ओके, Hare Krishna. क्योंकि अर्नो कार के एक्सीडेंट में इन्वॉल्व है तो हमें जाना पड़ेगा वहाँ। ओके, हरि बोल।
ओके प्रभु जी।